Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा नौकरी में प्रमोशन के कुछ टोटके और उपाय जिनको करने से आपकी नौकरी में प्रमोशन अवश्य होगा। तो आइए जानते हैं नौकरी में दिक्कतें दूर करने के और प्रमोशन पाने के कुछ टोटके। तो सबसे पहला, आप लोगों को यह पता होना चाहिए है कि आप लोगों की कुंडली में सूर्य ग्रह जो होता है उसी से नौकरी और सरकारी नौकरी देखी जाती है। अगर किसी की कुंडली में सूर्य ग्रह नीच का हो तो उन लोगों को नौकरी प्राप्ति में या नौकरी में प्रमोशन में काफ़ी ज़्यादा बाधाएं आती हैं। तो इसको ठीक करने के लिए आप लोगों को अपना सूर्य ग्रह ठीक करना पड़ेगा। उसके लिए आप लोग जल में रोली एवं थोड़े से लाल फूल मिलाकर 43 दिन तक सूर्य भगवान को जल अर्पित करें। ऐसा करने से आपको नौकरी में प्रमोशन अवश्य मिलेगा। अगला उपाय अगला उपाय है कि गुरुवार के दिन आप बेसन के लड्डू और पीले वस्त्र एवं पीले फूलों का दान करें। ऐसा आप लगातार 21 गुरुवार तक करें। ऐसा करने से आप लोगों की सारी दिक्कतें दूर होंगी और आपको नौकरी में प्रमोशन अवश्य मिलेगा। अगला टोटका अगला टोटका है जिन लोगों को नौकरी में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है वह लोग 43 दिन तक रोज़ तीन केलों का दान करें अथवा वो तीन केले आप गाय को खिलाएं। ऐसा करने से उनकी नौकरी में जो भी दिक्कतें और बाधाएं हैं वह समाप्त होंगी। अगला टोटका अगला टोटका है आप कोशिश कीजिए कि आप रोज़ हल्दी और केसर का तिलक लगा के जाएं। ऐसा करने से आपकी सारी बाधाएं दूर होंगी और आपको नौकरी में कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगला टोटका अगला टोटका है कि आप अपने जन्मदिन वाले दिन गाय को मीठी रोटी बनाकर खिलाएं। ऐसा करने से आपकी सारी नौकरी में दिक्कतें जो हैं वो दूर होंगी। अगला टोटका अगला टोटका है कि आप सात शनिवार तक लगातार काजल, जिसको हम सूरमा भी कहते हैं, तो वो काला काला जो काजल होता है वह आप ज़मीन में सुनसान इलाके में जाके गाड़ के आएँ। ऐसा करने से आपको नौकरी में प्रमोशन अवश्य मिलेगा। अगला टोटका अगला टोटका है कि आप लगातार 43 दिन तक सौंफ का दान करें और कुछ पैसों का भी गरीब आदमी को दान करें। ऐसा करने से आपको नौकरी में प्रमोशन अवश्य मिलेगा। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा टोने टोटके और उपाय पे जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra Home Remedies तुरंत सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।